यह चुनाव आपको कहां जाता हुआ दिखा है भारती जनता पार्टी है ट्रिक करेगी करेगी और करेगी विफक्ष क्या रहा है कि 400 पार की पहले मोदी जी बात कर रहे थे अब नहीं कर रहे हैं मैं देख रहा हुँ है कि एनधी है है कि वो एजन दायन नहीं कर पा रहे हैं एक आपका बयान था कि कॉंग्रेस अगर आई सत्ता के अंदर तो यह राम मंदर का फैसला पलट देगी यह मेरा बयान नहीं है यह बयान है कॉंग्रेस के विश्वस्ता सलाकार का और उन्होंने निर्णे करके लिया है यह हम राम लगा को फिर से एक बार टेंट में बेच के ही रहेंगे कर दो को इस चुनाब में लगातार आपको अपशब्द कहे जा रहे हैं और अंग जेप का गया महाराष्टर के एक निता ने आपको बुरा लगता है यू आपको गुस्सा आता है कि जितनी घंड उसा लेंगे, जितना टीचर उसा लेंगे, कमल उतना ही ज़्यादा कि रहे हैं। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी। आपके सभी दर्शकों को भी हमारा नमस्कार। तीन चरण संपूर्ण हो चुके हैं। यह चुनाव आपको कहा जाता हुआ देख रहा है। कि कॉंग्रेस पार्टी कहो या उसके साथी कहो सबके सब एक प्रकार से दिशाहिन नजर आते हैं। आप देख आपको कहीं पर भी इंडी अलाइंस नजर नहीं आएगा। वो नेता नहीं तहीं कर पा रहे हैं। वो एजेंडा तहीं नहीं कर पा रहे हैं। उनको लगता है कि मोदी का घोर विरोध, मोदी को गाली जलोच उसी से उनका काम चल जाएगा। और वो उसी के अधार पर चुनाव जीतना चाहते हैं। देश इतना बड़ा देश आज खास करके जुन्नाव जवान मद्दाता है। वो यह हमेशना सोचता है कि पर आखिर कर इतने बड़ा देश इतनी वीवी देता है। ऐसा कौन नेता है जो इसको समाल पाएगा। नाम बताओ। इंडी एलाइंज के लोग नाम नहीं बता पा रहे हैं। और वो कहते हैं बाद में फिर इतना भी कहते हैं कि मैंने कहीं अगबार में पड़ा। और चलीकलिया सब्सक्राइब करते हैं। और उन्होंने सोचा हुए कुछ पानी के भीना क्या होगा तुछ मिलकरना बाई की जाचकरने ऑले लोक है तो उनको भूलचा पानी तो 100 मीटर हो हमे यह जान पर निकले का था मिलेगा तो थे कि सब्सक्राइब कर दस मीटर मेरे यहां कि गड़ना करो दूसरे ने कहां दस मीटर मेरे यहां करो पानी निकलेगा तो पांच साल में पांच प्रधान मंत्री इतने बड़े देश को वह समझ भी नहीं पाएंगे मैं कल भी बोला हूं जी अब वह ठीक है कि उनकी चिंता यह है आगी कॉंग्रेस का एजंडा क्या है चार सो पार कर पाएंगे गने पर पाएंगे उनका एजन्ड नहीं कि वो कितनी सीटे जितेंगे और कैसे जितेंगे। मैंने करीप निम्दुस्तान के एक तिन्चार राज बाकी हैं। सभी राज्यों का भ्हाण किया है। और सभी राज्यों के भ्रह्मन से मैं देख रहा हूं कि यह आंधी है आंधी बड़ी और चार सो पार बहुत आराम से देश की जनता करने वाली है विपक्स 19-24 में विपक्स के नाते भी विफल गया है जो लोग विपक्स के नाते भी 20 पल गये हो उनको इतना बड़े देश का कारवार कौन देगा लेकिन एक सवाल मन में आता है कि बीजेपी ने 2019 के अंदर 303 सीटे अपने दम पर पाई हिंदी भाशी राजियों में एक तर भारती जनता पार्टी जो आप इतनी पुरानी सोच के साथ बैठे हुए हो गोवा हिंदी भाशी है क्या गुजरात हिंदी भाशी है क्या महराष्ट्र हिंदी भाशी है क्या असाम हिंदी भाशी है क्या बंगाल हिंदी भाशी है क्या करनाटर का हिंदी भाशी है क्या आज भारतीय जनतापांटी पूरे देश में हैं और पूरे देश में मैं कह रहा हूँ भारतीय जनतापांटी गरेगी करेगी और और यह यह मोधी कहता हुख इसलिए कर लिया है इसलिए 400 पार होना है और भारतिय जनता पार्टी भी अपने सारे रेकॉर्ट तोड़ेगी और एंडिये भी अपने सारे रेकॉर्ट तोड़ेगी तेल्गू स्टेट्स में आपको क्या लगता है आंध्रा में आंध्रा एंड तेलंगणा इस चुनाव में साउथ सबसे बड़ा सर्प्राइज देगा केरल तमिलाडू पुडिचेरी करनाटगा आंध्र तेलंगणा सभी में अइतिहासिक परिवर्तन आपको नजर आएगा और बहुत बड़ी सिद्वी भारती जनता पार्टी और एंडिये के पक्ष में रहेगी जिए बिल्कुर साफ नजर आता है और मैं मानता हूं कि तेलंगणा क्लीन स्विप करेगा जिन राज्यों में राज्यों के चुनाव है वहां भी जहां भारती जनता पार्टी है वो रिपीट करेगी जहां एंडिये हैं वो नई सरकार बनेगी और इसलिए इन सभी राज्यों में सरकार बनना तय है आंद्र तेलंगणा में भी क्लीन स्विप होने वाड़ा है एक मैं पुरदेश घुम रहाऊँ चुनाव के चुनाव के लिए एक चीज मैं धेखी शुनाव नरेटिव सली हैं चुनाव का नरेटिव कि Set के पीज़ियो बार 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 बदल रहे हैं कैसे नेख्षा को आप narrative नहीं कह सकते हैं चुनाव का narrative एक ही है और वो है फिर से एक बार मोधी सरकार जी चुनाव का narrative एक ही है अब की बार 400 पार narrative वही है लेकिन लेकिन यह लोग हतास हैं निरास हैं जो मुद्धों की तनाश में हैं जि उनके लिए बार बार वो खोज रहें कैसे ठीक है कैसे लोगों के बीच में रहे इसलिए उनको यह खेल करना पड़ रहा है लेकिन वो नीचे तक लोगों को बात पहुंचा नहीं पा रहे हैं लेकिन उत्तर से दक्षन तक पूरफ से पश्चन तक एक नरेटिव है मोदी जी और यह हमारा प्रेशर नहीं है देश की जनता का प्यार यही मेरी बहुत बड़ी शक्ति है देश की जनता के आशिरवात यही बहुत बड़ी पूंजी है और इसलिए प्रेशर मैं देख रहा हूं कि इंडी एलाइंस में है क्योंकि उनकी इंडी एलाइंस बनी नहीं पा रहा है आप बन तोंते ही मंते जए केक्ट सब्सेट सर्हा गए ओने हुट कुछ उनाव लटगए और मैरे पूरे चुनाव में सबसे टीखी आलोजणा सबसे तीखी भाषा अना में कहीं सुनी है तो वह मेरे उॉईनाड में सुनी है के सुनी दूब जहां कॉंग्रेस के इतनी बद्धी तरीके से आलोच नहीं और कॉंग्रेस ने अपने इंडिया लाइन्स के साथ ही के खिलाब इतनी बद्धी बाच में बोला एक आपका बयान था कि कॉंग्रेस अगर आई सत्ता के अंदर तो यह राम मंदर का फैसला पलट देगी यह क्या यह मेरा बयान नहीं है आपने बोला इसके यह मेरा बयान मेरे मूँ में बयान मत डालिए यह बयान है कॉंग्रेस के विश्वस्त सलहाकार का जो कॉंग्रेस के 10-13 साल तक और टॉप परिवार के स्वाकार रहे उन्होंने कहा है कि ये semua के लिए यह कंग्रेस वारो ने sport रुट मेंझा सिम्जर का गड़ес ये उनके सलाकार ने कहा है, ये कॉंग्रेस वालों ने नेने किया है, और देश को पुरा भरोसा है कि इस प्रकार की करने की इनकी आदत है, गोड़ बेंग की राजिलिते के लिए कुछ भी करना इनकी आदत है, एक सवाल और हम बिहार की धर्ती पे है, आर जे डी यानि इस देखने को मिल रहा है, लालू जी ने मुस्लिम आरक्षन की बात कही है, उन्होंने बुला कि मुस्लिम का आरक्षन होना चाहिए, क्या देखते हैं आप। बाबा साब अमबेड करके भी विचार बहुत पश्ट रहे हैं कि धर्म के आधार पर आरक्षन नहीं होना चाहिए पंडित नहरू भी इसी विचार के थे लेकिन उसके बावजुद भी राजनीती और सत्ता की भूख ने इनको इतना नीचे गिरा दिया हैं कि वो देश को फि स्ट्राइक हुआ था नहीं हुआ था वो पूछ रहे हैं कॉंग्रेस पार्टी एक ऐसी पार्टी है जिसको देश की सेना के प्रती है नफ्रत का भाव पड़ा हुआ है और इसलिए देश के सेना नायक को उन्होंने एक बार गली का गुंडा कहा था जिनकी भारत की सेना के प्रति ये भाव होंगे कुंग सेक आपक। कैसे आप्कषा कर सकता हूँ पाकिस्तान भी स्ट रिख राइक नहीं हुआ इसा पाकिस्तान गर है करे लेकर के पाकिस्तान में पहसं में में ये ईस पकार से सज़ी करके जाते हैं अगर हमारी बात नहीं माननी है हमारी देश के सेना की बात नहीं माननी तो वह अपने मित्र पाकिस्तान की लोगों के लोग उनको तो मान ले इस चुनाब में लगातार आपको अपशब्द कहे जा रहे हैं औरंग जीब का गया महाराश्टर के एक नेता ने एक और विपक्ष या ऩो whilst यपा लगते हैं कि आपको गुस्ताइश क culinary piş को कामढ़ नामदार है और हम कामदार दोगसे पूस्तने मजशा भी पूझते हैश्य का रहष्य क्या है तो मैं मजञा करता हूं कि आता हूं और उसी से मुझे उर्जा मिलती है तो नहीं लेकर उस कवीता का भाव यह था कि मुझे जो पत्थर फैंकते हैं मैं उनी पत्थरों से पक्थी बना देता हूं और मैं उसी से उपर चड़ जाता हूं और दूसरा मैं कहता हूं कि जितनी घंड उचालेंगे जितना कीचर उचालेंगे कमल उतना ही ज्यादा खिलेगा एक सवाल आखरी यह है कि मातां और भेनों का आप से विशेश लगावे हैं कल हम बंगाल का वीडियो देख रहे थे उस बंगाल के वीडियो के अंदर महिलाए मतलब उनके आखों में आसु आ रहे हैं एक इमोशनल कनेक्ट जो है इसको प्रधान मंत्री जी आप किस तरह से देखते हैं तो कि यह बहुत बड़ा इमोशनल कनेक्ट बहरबानी करके इन मातां बेहनों का जो आशिरवाद है इसको राजनीति के तरह से मत तो लिए एक भा प्रधारी शर्टी को बढ़ावा देना चाहिए तो मैं बड़ी सद्धा से एक पूजा भाव से काम कर नहीं कृपा करके इसको राजनीति के तरह सी जवमत तो लिए और मैं चाहता हूं मैं वैसा ही उड़ि बक्ति भाव से देश की मातां की सेवा करो इस देनों की वहनों क सेवा करो इस देश की बेटियों की सेवा करो यूथ वोटर को फर्स्ट टाइब वोटर उसको आपका मेसेज क्या होगा पधान मंत्री मोदी मेरा उनके लिए कोई मैसेज नहीं है मुझे तो देश की युवा का मैसेज चाहिए मैं देश की युवाओं की इच्छा कांग्शा के नुसार चलना चाहता हूं मैं अभी सो दिन का कारकम बनाया है मैं अभी सोच रहा हो कि मैं 125 दिन का बना ओर मंब 25 दिन जो है उसके लिए देश के युवाओं को पूछने वाला हूं यह 25 दिन के लिए उनके क्या से सब्सक्राइब बात करते हैं इसा है मैं तो जीता हूं दिल के सब्मनधों से जी बहुत बहुत धनेवाद धनेवाद परधानमत्री जी आपने हमें समय दिया पर आप 100 से ज्यादा रैली और रोडशो कर चुके हैं इतनी उर्जा आप कहां से लेकर आते हैं धनेवाद धनेवाद परधानमत्री मोदी